आज आप लोगों का कार्यक्रम मोनू मानेसर को फांसी देने की मांग कर रहे हो, जब कानूनी व्यवस्थाएं चल रही हैं तो फिर इस तरीके का प्रदर्शन क्यों?
देखो, आप सब लोगों को पता है कि हम किस लिए यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं। जो नासिर और जुनैद की हत्या हुई थी वो 15 फेब को हुई थी, लेकिन आज कितनी 1 मार्च हो चुका है। अभी तक जो मेन कल्प्रेट है मोनू मानेसर, उसको किसी ने भी गिरफ्तार नहीं किया है। तो हम जो यहाँ पर आए हैं, जितने भी लड़के आए, स्टूडेंट्स हैं यूनिवर्सिटी से, दिल्ली यूनिवर्सिटी से, जामिया से, JNU से, अदर यूनिवर्सिटी से, तो हम इसलिए आए हैं कि जो हमारी आवाज़ थी उसको आवाज़ को दबाने का काम किया जा रहा है। जैसा कि आपने देखा होगा, नूह में 2 दिन इंटरनेट बंद किया। इंटरनेट क्या है? फंडामेंटल राइट्स हर किसी का। अंडर आर्टिकल 19 के अंडर क्या है कि हर किसी को राइट है कि वो अपनी चीज़ों को एक्सप्रेस कर सके। एक हमारे पास जरिया होता है क्या कि हम अपनी बातों को दूसरे लोगों तक पहुंचा सकें, मीडिया के जरिए लोगों को अपनी बातों को पहुंचा सके। तो क्या किया कि 2 दिन के लिए नेट बंद कर दिया। क्यों बंद कर दिया? क्या वहाँ पे कोई राइट्स हो रहे थे? वहाँ पे कोई राइट्स? वहाँ पे जहाँ पे आपने देखा था कि मोनू मानेसर के खिलाफ महापंचायत हो रही थी, वहाँ पे क्या कहा गया था कि अगर राजस्थान की पुलिस यहाँ पे आएगी तो अपने पैरों पर आएगी, लेकिन अपने पैरों पर जाएगी नहीं। ये क्या भाषण है? ये क्या भाषण है? पता है आपको? वहाँ पे आपने लोगों ने नेट नहीं बंद किया। नेट कहाँ पे बंद किया है? जहाँ पर हम एक अपने आवाज़ उठा रहे हैं, हम अपने हक के लिए मांग कर रहे हैं। क्या मांग कर रहे हैं हम? कि जो भी कल्प्रेट हैं, जिन्होंने भी उनको मारा है, उनको सज़ा दी जाए। हम उनके लिए मतलब कोई ऐसा वो दंगा नहीं कर रहे कि कोई हिंदू मुस्लिम का दंगा चल रहा है। जब वहाँ पे कोई दंगा ही नहीं हो रहा तो वहाँ पे नेट किस वजह से बंद किया गया था? तो
हरियाणा पुलिस का कहना है कि वहाँ पे तनाव का माहौल है, इसलिए इंटरनेट बंद कर दिया गया है। क्या?
ये सारी अफवाहें, कोई भी तनाव का माहौल नहीं है। आप पूरे मेवात में जितना भी, मेवात क्या है, मेवात 3 स्टेट्स में डिवाइड है, राजस्थान में, यूपी में, हरियाणा में। आप मेवात में कहीं भी जाएंगे कोई भी तनाव का माहौल नहीं है। बहुत प्यार प्रेम से हम अपने मुद्दे की बात कर रहे हैं। हम सिर्फ जस्टिस की मांग कर रहे हैं, उसके अलावा हम कुछ मांग नहीं कर रहे। जो अगर आप और दूसरे जगह देखेंगे कि वहाँ पे एक राजस्थान में एक हत्या हो गई थी नॉन मुस्लिम की, तो क्या हुआ था कि 2 घंटे के अंदर वहाँ पे वो जो अरे सीएम थे वो वहाँ पे पहुँच गए, तो उनकी गिरफ्तारी हो गई थी।
2 घंटे में नहीं पहुंचे थे।
नहीं, within 2 hours CM reported at their house.
Even वहां पे भी नेट सेवा बंद रही थी।
नहीं, नेट सेवा बंद हुई थी, लेकिन वहाँ पे सीएम पहुँच गए थे, उनकी आवाज़ सुनने के लिए वहाँ पहुँच चुके थे ना। लेकिन हमारे पास कौन आया था? सीएम हमारे पास आया नहीं।
शाम को वीडियो वायरल हुई थी हत्या की, अग्रसर वहां पहुंचे थे।
जैसे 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 पुलिस को उस इंसिडेंट के बारे में पता चला था तो लोग बाग वहाँ पे पहुँच गए थे ना, जो भी पुलिस प्रशासन था सब पहुँच चुका था ना। लेकिन ये कब 15 फेब को हुआ था। अभी जो मोनू मानेसर है, जो और भी कल्प्रेट है, सिर्फ एक कल्प्रेट को गिरफ्तार किया गया है, और का क्या हो रहा है बाकी का?
बजरंग दल के खिलाफ क्यों है आप लोग?
हम देखो, जो भी इस देश में अन्याय करेगा, दो लोगों के ऊपर जुर्म करेगा, हम उसके खिलाफ है। अब आप बोल रहे हैं कि मोनू मानेसर और बजरंग दल, कोई भी चीज़ें सेपरेट नहीं है। मोनू मानेसर क्या है? बजरंग दल का आदमी है, तो हम इसी वजह से बजरंग दल के भी खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं। हमारा टारगेट ये है कि जो लोगों के ऊपर अन्याय कर रहे हैं उनको जस्टिस मिल सके, और जो सो कॉल्ड टेररिस्ट, और ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, these are not so called, these are terrorist organisation है। अगर किसी भी मुस्लिम के पास जितना मोनू मानेसर के पास असला पाया गया था, बंदूक पाई गई थी, अगर किसी मुस्लिम के पास पाई जाती तो पता है उसके यूएपी, NSA, टाडा सब कुछ लग जाता, लेकिन उसके ऊपर कुछ नहीं लगा। क्यों नहीं लगा? क्योंकि स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है, nothing less than sponsored terrorism.
गौ रक्षक संगठन है वो।
देखो, आप कह रही हैं गोरक्षक का संगठन है, इस पुलिस किस लिए है? कानून व्यवस्था के लिए है ना। उसका क्या काम कर सकते हैं वो? हम सिटीजन है, I am a student of law. तो क्या है कि अगर कोई भी अपराध हो रहा है तो उसकी हम सिर्फ सूचना दे सकते हैं, उनके खिलाफ हम अपने जो लॉ है उसको अपने हाथ में नहीं ले सकते। पुलिस किस लिए, जुडिशरी किस लिए, एग्जीक्यूटिव किस लिए, लेजिस्लेचर किस लिए? अगर उन सब का कुछ काम ही नहीं है तो इन सब चीज़ों को बंद कर दो। जो ये सो कॉल्ड गोरक्षक टेररिस्ट है, इनको अपना काम करने दीजिए, ये लोगों को न्याय दे देंगे, फिर पुलिस की क्या जरूरत है, इनको क्यों तनख्वाह दे रहे हैं? हम वकील हैं, हम किस लिए हैं?
कह रहे हैं जिस वक्त ये घटना हुई थी उस वक्त मोनू मानेसर वहाँ उपलब्ध नहीं थे, उनके लोग वहाँ थे।
ये सब एक प्लान्ड वे में काम किया गया है। आपने देखा होगा आसिफ को मारा गया था, वो भी एक प्लान्ड वे में मारा गया था। जुनैद को मारा गया था, वो भी प्लान्ड वे में मारा गया था। रकबर को मारा गया, वो भी प्लान्ड वे में मारा गया। अभी उससे जो ये जुनैद और नासिर का हत्याकांड, जुनैद और जो मैं उस चीज़ के ऊपर भी आपको जवाब दूंगा।
कन्हैया लाल को मारा गया, वो भी प्लान।
जुनैद और नासिर को मारा गया तो उससे 10 दिन पहले किसी और को, एक और था मेवात का वारिस, उसका अरे वो हत्या कर दी गई थी। क्या एक्शन हुआ था? कुछ एक्शन नहीं हुआ था। क्या कह रहे थे? उन लोगों की वीडियो सारे जितनी भी प्रूफ हैं, जितनी भी प्रूफ को इकट्ठे कर सकते हैं, अगर किसी और के खिलाफ ये प्रूफ पा जाते तो अब तक वो जेल में होता, उसके खिलाफ नहीं पता क्या क्या कुछ हो जाता, उसके घर ढह जाते, बुलडोजर चल जाता, लेकिन इनके ऊपर कुछ नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? सिर्फ और सिर्फ they are state sponsored terrorist.
अच्छा, आप लोग justice की मांग करते हो तो कौम विशेष के लिए क्यों करते हो? आपके पीछे एक पोस्टर है, Muslim list matter, justice for Junaid and Nasir, तो उसमें कन्हैया लाल का पोस्टर क्यों नहीं है और उनकी मांग क्यों नहीं करते हो न्याय की आप?
देखो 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 मेरी बात, हाँ देखो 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 नहीं, उस चीज़ के ऊपर मैं आपको जवाब देता हूँ।
आप कह रहे हैं ह्यूमैनिटी के लिए कर रहे हैं ये।
जो हमारे ऊपर अटैक हो रहा है किस वजह से हो रहा है? इस वजह से हो रहा है कि मैं मोहित हूँ या नासिर हूँ, इस वजह से हो रहा है। क्योंकि जो हमें मारा जा रहा है ना, वो हमारी आइडेंटिटी की वजह से मारा जा रहा है।
कश्मीर में टारगेट किलिंग हो रही है, टारगेट किलिंग हो रही है
आइडेंटिटी तो मेरी बात सुनिए, अब मेरी बात सुनिए, आप कन्हैया लाल का और उसका मसला उठा रही हैं। जो कन्हैया लाल का जब मेरे नहीं तो मेरी बात सुनिए, अभी जब नासिर और जुनैद की जब वो हत्या हुई है तो उनके जो कल्प्रेट थे उनके फेवर में क्या रैलियां निकाली जा रही हैं?
हाल में कश्मीर में हिंदू की हत्या की गई है।
हमने किसी के फेवर में कभी कोई रैली नहीं निकाली। हम प्रोटेस्ट करते हैं उनके, अगर कोई भी, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो, हम अगर कोई कल्प्रेट है तो हम उसके खिलाफ वो करते हैं, हम उसके खिलाफ जुर्म के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, चाहे वो कोई भी हो। लेकिन जो मुस्लिम्स को टारगेट किया जा रहा है वो सिर्फ माइनॉरिटीज़ के नाम पर किया जा रहा है, मुस्लिम्स के नाम पर किया जा रहा है।
नहीं तो आपने कब आवाज उठाया?
कन्हैया लाल को किसके नाम पे करा गया?
कन्हैया लाल को देखो, जिन्होंने उनको मारा, हम उनके, अगर कोई भी जुर्म करेगा, अगर कोई भी इंसान जुर्म करता है, हम उसके फेवर में नहीं है, हम हर किसी के खिलाफ हैं।
देखो जी, आप ये बता दो, हमने कोई महापंचायत की?
अगर हमने एक भी महापंचायत की, एक भी आवाज़ उठी हो, जैसे इनके खिलाफ आवाज़ उठ रही है।
कल्प्रिट्स के लिए कोई महापंचायत नहीं की हमने।
अभी जब आसिफ का हत्याकांड हुआ था तो एक वो है BJP का, एक वहाँ BJP का स्पोक्स पर्सन है, उसने क्या कहा था कि हम मुस्लिम्स को मार भी नहीं सकते। उसको क्या अगले दिन क्या ऑफर दे दिया गया था, उसको पोस्ट दे दी गई थी, BJP को स्पोक्स पर्सन बना दिया गया था। हमारे यहाँ पे ऐसे नहीं होता कि किसी के ऊपर जुल्म हो रहा है और हम जो जुल्म कर रहे हैं हम उसके साथ खड़े हैं। नहीं, हम चाहे किसी के ऊपर भी जुल्म हो, हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, कोई भी कम्युनिटी का हो, अगर उसके ऊपर जुल्म होगा तो हम उसके खिलाफ, उसके लिए डट कर आवाज़ उठाएंगे। हम इनजस्टिस के खिलाफ हमेशा डट कर आवाज़। क्या
टारगेट किलिंग के लिए करने की मांग है।
नहीं, हम हर खिलाफ के, हम अगर कोई भी इनजस्टिस होगा हम उसके खिलाफ आवाज़ उठाएंगे।
बजरंग दल को बैन करने की मांग हो रही है क्या?
अभी पता है परसों कश्मीर में एक हिंदू की टारगेट किलिंग हुई है।
हाँ, नहीं, हम जितने भी जो सो कॉल्ड टेररिस्ट और ऑर्गेनाइजेशन उन सबको बैन करने की मांग हो रही है हमारी।
अच्छा, आपका प्रदर्शन
बजरंग दल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन।
टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन मोनू मानेसर किससे एसोसिएटेड है जी?
मोनू मानेसर को लेके है कि आरएसएस और बजरंग दल को लेके? मोनू मानेसर के खिलाफ है कि बजरंग दल और आरएसएस के खिलाफ?
बजरंग दल को बैन करो,
देखिए, आपके पीछे से आवाज आ रही है, बजरंग दल को बैन करो।
बजरंग दल को बैन करो।
आप मोनू मानेसर की लड़ाई लड़ रहे हैं गिरफ्तारी की कि बजरंग दल और आरएसएस की लड़ाई लड़ रहे हैं?
आप ये बताओ, आप मुझे ये बताओ मोनू मानेसर किससे एफिलिएटेड है? अगर कोई आतंक तैयब लश्कर तैयबा से रिलेटेड है, अगर वो कोई आकर नहीं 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 नहीं, मेरी बात सुनो, अरे जेएनयू, हम जेएनयू को बैन करने आए, वो पूरे प्लान्ड वे में हो रही है।
तो क्या जेएनयू का छात्र अगर कुछ गलती करता है तो जेएनयू को ही बैन कर दे क्या? ऐसा कुछ होता है क्या?
पता है आप लोगों को ये चीज़ नहीं पता? आप लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम मीडिया की पता है क्या है?
जी बताइए।
जो इश्यूज है ना आप उन लोगों उनको नहीं उठाते। कोई भी अगर कोई भी अगर वैसे इशू हो जाता है ना उसको बहुत हाईलाइट कर देते हैं, लेकिन अगर कोई भी माइनॉरिटी का इशू नहीं, अगर कोई भी माइनॉरिटी का इशू, कोई भी माइनॉरिटी का इशू होता है ना उसके ऊपर आप चुप बैठ जाते हैं।
हम तो इशू पे बात कर रहे हैं ना, हम तो इशू पे बात कर रहे हैं, आपकी लड़ाई किसके खिलाफ?
हाँ, देखो हमारे साथ ना CONGRESS है ना BJP, हमारा कोई नहीं है, कोई नहीं है। जो राहुल गांधी है वो क्या भारत जोड़ो क्या बोल रहे थे कि मोहब्बत की दुकान खोल ले आए। ARVINDKEJARIWAL क्या बोल रहे थे कि हम पूरी कम्युनिटीज़ को साथ लेके चल रहे हैं। modi क्या कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास। उनका किसी का ट्वीट देखा आपने? अगर किसी और की हत्या हो जाती है तो सबका ट्वीट आते नहीं आता है, सब उसके घर पहुंच जाते नहीं पहुंच जाते। अभी तो ओवैसी अकेले बोल रहे, अकेले के बोलने से कुछ नहीं होगा ना, ये बूंद बूंद से घड़ा भरता है ना।
ओवैसी तो बोल रहे हैं
अगर सब लोग एक साथ हो जाएंगे, अगर सब उसके इनजस्टिस के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे तो जस्टिस मिलेगा नहीं मिलेगा। लेकिन जो उनको स्पॉन्सर्ड कर रहे हैं, जो उसमें पॉलिटिक्स में, जो अरे सेंट्रल गवर्नमेंट में, स्टेट गवर्नमेंट में, अगर वो लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे तो कौन उठाएगा फिर?
मेवात के क्षेत्र में जो तीनों विधायक हैं जो वो आवाज उठा रहे हैं उसका समर्थन करते हैं आप लोग कि उनकी आवाज जानी चाहिए।
हाँ नहीं, ऑब्वियसली अगर कोई भी, हम ये नहीं है वो पार्टिकुलर मेवात का, अगर इंडिया में थ्रू आउट the India अगर कोई भी इनजस्टिस के खिलाफ आवाज़ उठाता है हम उसके साथ हैं। अगर वो ऑपरेशन चाहे मुस्लिम्स के खिलाफ हुआ चाहे हिंदू के, किसी भी कम्युनिटी के खिलाफ हुआ हो, हम हर किसी के साथ हैं जो इनजस्टिस के खिलाफ खड़ा हो।
लेकिन नासिर के परिवार वाले तो प्रदर्शन के समर्थन में ही नहीं है। नासिर के छोटे भाई हामिद ने बोला,
देखो किसने ये बात आपको किसने बताई थी?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है।
ये सारी अफवाहें। वहाँ पे जो उसका भाई है ना, वहाँ पे कब्रिस्तान में धरना लगा हुआ है, उसी दिन से, जिस दिन से उसकी डेड बॉडी को दफनाया गया था उसी दिन से धरना लगा हुआ है वहाँ पे। आप चीज़ों को सही तरीके से कवर करना सीखेंगे ना।
वो कह रहे हैं लेकिन समर्थन में नहीं है।
आप
हामिद ने खुद
नहीं नहीं, आप जब
नहीं किस चीज़ के
बयान दिया है,
प्रोटेस्ट में बैठे हैं तो समर्थन में ही है ना।
समर्थन में नहीं है।
अब आप बैठे क्यों कब्रिस्तान में? कब्रिस्तान में इसलिए बैठे हैं कि समर्थन में है, लेकिन जो है कुछ मतलब कि गवर्नमेंट है और जो पुलिस है वो प्रेशर बना रही है, उनको हटाना चाहती है।
बजरंग दल को बैन कराने की वजह क्या है? तीन चार चीजें।
वो तो सिर्फ न्याय की बात कर रहे हैं उधर।
नहीं, जितने भी इसमें अरे इंडिया में माइनॉरिटीज़ के खिलाफ वो दंगे मतलब हत्याएं हो रही है, उनके खिलाफ कोई भी इनजस्टिस हो रहा है, उसमें कौन से बंदे? बजरंग दल आरएसएस के तो बंदे
हिंदुओं की आवाज उठाता है बजरंग दल का कहना है।
क्या क्या आवाज़ उठाते हैं? वो कोई आवाज़ नहीं उठाता, पता है आप लोगों को, कोई किसी की आवाज़ नहीं उठाता। पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स में क्या है कि हिंदू मुस्लिम करते रहते हैं। AMMITSHAH का बेटा क्या है, बीसीसीआई का सेक्रेटरी है, उसका अरे जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर है उसका भाई क्या है, IPL का चेयरमैन है। हिंदू मुस्लिम बेचारे क्या हैं, जो गरीब हैं, अनपढ़ लोग हैं, वो क्या है, इनके बहकावा में आ रहे हैं। क्या है वो, उनके पास कुछ नहीं। अपने बेटों को कहा है BCCI का सेक्रेटरी बना दिया गया है। वर्ल्ड के जो सबसे रिचेस्ट इंस्टीट्यूट, नहीं एक मिनट आप कौन, नहीं, अरे भाई देखो मेरी बात सुनो, आप इनजस्टिस के अगर साथ रहेंगे ना तो इनजस्टिस ही होगा, अगर आप जस्टिस के साथ खड़े होंगे तो जस्टिस होगा।
कहते एक मोनू मानेसर को, अगर एक मोनू मानेसर पकड़ा जाए तो 20,000 20 करोड़ मोनू मानेसर खड़े हो जाएंगे।
नहीं, वो कैसे वो
और पंचायत में तो यही ऐलान हो रहा
अरे तो
लोग कैसे मोनू मानेसर खड़े करना चाहते हैं? जो मोनू मानेसर गो गाय के नाम पर रोज के 1.5 से 2 लाख रुपए कमाता है। जब गाय आती है, मेवाती लोग पशुपालन के लिए लेकर आते हैं, तो क्या कि उनसे 1.5 से 2 लाख रुपए लिए जाते हैं, किसी से 10,000, किसी से 20,000।
है। गाय बचाता है, आप कहते हैं गाय के नाम पे कमाता है।
अरे गाय बचाने उनको मारता है सिर्फ वो जो पैसे नहीं देते, उसकी रोज की इनकम 1.5 से 2 लाख है।
अभी आपने
राजस्थान वालों की अलग इनकम है। बजरंग दल गो तस्कर, ये जो है गोरक्षक क्या है, गोरक्षक की गो तस्कर है, यही सब कुछ कराते हैं।
नहीं,
मेवाती लोग पशुपालन के लिए लेकर आते हैं, जो लोग पैसा नहीं देते हैं उनको मारा जाता है, या तो जान से मार दिया जाता है, नॉर्मली मारा जाता है।
मेवात में कोई गोकशी नहीं होती है,
आपके पास कोई प्रूफ है कि बजरंग दल ये सब कराता है?
अच्छा, आप मानते हो NDTV ने जो स्टिंग ऑपरेशन किया था झूठा था सच्चा था? स्टिंग ऑपरेशन है मेरे पास, उसकी वीडियो है, उसमें था वो खुद कहते हैं कि जो गाड़ी आती है, जो पैसा देता है उसे जाने देते हैं, जो पैसे नहीं देते उसे हम मारते हैं, या तो जान से मार दिया जाता है या नॉर्मल घायल कर दिया जाता है।
मेवात में कोई गोकशी नहीं होती, मेवात में कोई गाय नहीं काटी जाती।
मेवात में नहीं काटी जाती चीज़ें, मेवात में पशुपालन के लिए लेके आते हैं।
मेवात में जो अधिकतर है ना वो किसान समुदाय है, और किसान समुदाय सिर्फ अपने दूध के लिए दुधारू पशुओं को वहाँ पे रखता है, वहाँ पे कोई गो तस्करी नहीं होती।
तो नाम लेकर बताइए ना, मोनू मानेसर को कौन बचाने का प्रयास कर रहा है?
अरे कौन बचाने का काम कर रहा है? मेरी बात, जो लॉ एंड ऑर्डर का काम है वो किसका, स्टेट उसका है ना। अगर स्टेट उसको पकड़ नहीं रहा है, जब उसके ऊपर प्राइमा फेसी एविडेंस है कि हाँ उन लोगों ने इनको अरे मारा है, तो क्यों गिरफ्तार नहीं कर रही है पुलिस? क्यों गिरफ्तार नहीं कर रही है? क्योंकि वो स्टेट के द्वारा स्पॉन्सर्ड है, उनके खिलाफ कोई भी आवाज़ नहीं उठा रहा। अगर कोई और एक मुस्लिम बंदा अगर ये सब काम कर दिया होता ना तो उसके खिलाफ नहीं पता क्या क्या हो जाता अब तक। उसके CM के भी ट्वीट आ जाते, PM के भी ट्वीट आ जाते, हर किसी के ट्वीट आ जाते। लेकिन वो एक स्पेशल कम्युनिटी से बिलोंग करता है। आपको डेमोक्रेसी का सबसे फ्लो पता है क्या है? डेमोक्रेसी में जो सेकंड लार्जेस्ट मेजोरिटी होती है ना, जिसको माइनॉरिटी बोलते हैं, उसके खिलाफ टारगेट, उसके खिलाफ ऑपरेशन किया जाता है। तो ये लोग क्या है कि वोटों का पॉलराइजेशन हो सके, कम्युनलाइजेशन हो सके, इसी चीज़ों को इनको क्या करते हैं कि हिंदू मुस्लिम में डिवाइड कर देते हैं।
वोटों का पोलराइजेशन ऑपरेशन कैसे हो सकता है?
नहीं, नॉन जो मतलब जो सेकंड मेजोरिटी है उसका ऑपरेशन का बात बोल रहा हूँ मैं। जब उसका ऑपरेशन होगा तभी तो पॉलराइजेशन हो रहा है ना। क्योंकि आपने देखा है कभी उसके डेवलपमेंट के ऊपर नहीं, अगर उनको डेवलपमेंट के नाम पे कभी काम करते हुए सुना है, डेवलपमेंट के ऊपर कभी बात करते हुए सुना है किसी को?
कौन ऑपरेस कर रहा है?
कोई नहीं करता। नहीं,
प्रधानमंत्री तो हमेशा बोलते हैं सबका साथ सबका विकास है।
सबका साथ और सबका विकास।
सबका साथ सबका विकास, क्या सबका साथ? माइनॉरिटीज़ की जो स्कॉलरशिप थी वो किसने बंद किया? इसने। उसके बाद अभी जो JRF मिलती थी, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, उसमें क्या था कि मौलाना आज़ाद नेशनल स्कॉलरशिप मिलती थी, वो किसके लिए मिलती थी? माइनॉरिटीज़ के लिए मिलती थी। उसमें क्या था कि अगर किसी के पास नेट है ना तो उसे भी वो JRF की जो फेलोशिप मिलती है ना गवर्नमेंट UGC से, वो उसे मिल जाती थी। लेकिन क्या किया इन लोगों ने, उसको भी ख़त्म कर दिया। क्या सबका साथ सबका विकास?
जंतर मंतर पर पहुंचे हैं विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल के लिए कोई मैसेज देंगे यहाँ से?
मैसेज हमारा यही है, हम देखो उनको, उनके लिए कोई मैसेज नहीं है, हमारा मैसेज सरकार के लिए। हम यहाँ पे जस्टिस के लिए, हम किसी को मैसेज देने के लिए नहीं आए। आपको एक बात बता दें, हम यहाँ पे जस्टिस के लिए हैं कि जितने भी जो कल्प्रेट हैं उनको गिरफ्तार किया जाए और जो विक्टिम है जिनको मारा गया है उनको मुआवजा दिया जाए, जितनी मुआवजे की बात कही गई है, और उनके घर में सरकारी नौकरी दी जाए।
गाय के नाम पर लोगों को जला देना कैसे सोचते हैं आप? क्या?
देखो, आप अगर, मैं कहता हूँ कि अगर कोई भी इंसान जो गलत काम करता है ना वो गलत है। अब गाय के नाम पर आप एक इंसान को मार रहे हो तो आप में ह्यूमैनिटी कहाँ से बची है? बची आप में ह्यूमैनिटी?
राहुल गांधी की मोहब्बत जोड़ो, मोहब्बत, राहुल गांधी मोहब्बत की दुकान, BHARAT JODO YATRA, उन्होंने कोई चुप्पी अब तक तो साध रखी है, लग रहा है कि कुछ बोलेंगे आगे।
मोहब्बत की दुकान नहीं। देखो, अगर किसी, मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, जो हमको मारा जाना है, वो मारा जा रहा है ना, वो सिर्फ हमारी आइडेंटिटी की वजह से मारा जा रहा है। अगर कोई और होता ना तो राहुल गांधी की भी, PRIYANKAGANDHI की भी, हर किसी की आवाज़ उठ जाती। लेकिन हम मुस्लिम हैं, उनको डर है कि अभी BHARAT JODO YATRA उन्होंने की है थ्रू आउट the India, उससे जो माहौल बना है उनके पक्ष में, अगर वो किसी मुस्लिम के लिए बोल पड़ेंगे तो जो हिंदू भाई है वो उनके अपोजिशन में चले जाएंगे, तो उनको बेचारे को डर है, वो इस वजह से नहीं बोल पाए।
तो क्या क्या मांगे हैं आप लोगों की?
हमारी मांगे यही है कि जो कल्प्रेट हैं उनको गिरफ्तार किया जाए, उनके भी जुडिशियल जो फास्ट ट्रैक कोर्ट है उसको बैठा कर उनके जल्दी से जल्दी सज़ा दी जाए, जो भी काम होगा जुडिशरी का वो किया जाए। उसके बाद में उनको जो नासिर और जुनैद के परिवार को मुआवजा दिया जाए और उनके घर में सरकारी नौकरी दी जाए।
अल्पसंख्यकों की आवाज उठाने वाला कोई नेता नहीं है।
नहीं, मेरी बात गिने चुने नेता हैं, कौन उठाता है? आप मुझे एक बात बताओ, कौन उठाता है अल्पसंख्यक के पास?
NATIONALDASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONALDASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONALDASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।